नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, वो कहते हैं ना कि कभी-कभी जो कड़वी दवाई होती है वो अपना काम कर जाती है, और यहाँ पर जो भारत ने अमेरिका को कड़वी दवाई दी थी वो काम कर गई है। दरअसल आपको पता होगा कि अमेरिका ने भारत को कोरोना काल में मदद करने में देरी करी थी। उसके बाद भारत ने अमेरिका को एक से बढ़कर एक झटके दिए थे, और सबसे बड़ा झटका तो अभी परसों ही दिया था कि हमने रूस के साथ two plus two dialogue announce कर दिया था। इससे पूरे व्हाइट हाउस में हड़कंप मच गया था और उसके बाद तो अमेरिका की ऐसे आंखें खुली कि अमेरिका ने भारत को सबसे पहले साढ़े सात सौ करोड़ की मदद भारत भेजी और भारत को यह कहा कि इसकी पैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं है और हम और मदद भेज रहे हैं। इसके अलावा अमेरिका ने कहा कि हम आपको 20 मिलियन वैक्सीन बनाने का जो सामान है वो तुरंत भेज रहे हैं और बाकी का सामान भी उसके बाद जल्द से जल्द भेज देंगे। लेकिन अब अमेरिका ने एक और बड़ा स्टेप उठाया है। दरअसल भारत बहुत ही लंबे समय से अमेरिका से एक खास हथियार की मांग कर रहा था। ये काफ़ी एडवांस हथियार है और अमेरिका इसे समुद्री दैत्य भी कहकर बुलाता है। और आपको बता दूं कि इसके सौदे की जो डील थी डोनाल्ड ट्रंप के समय होनी थी, लेकिन वो इलेक्शन हार गए। उसके बाद पिछले तीन महीनों से ये अटकी पड़ी थी और अब एकदम जल्दबाजी में बाइडन प्रशासन ने इसे अप्रूव कर दिया है और कहा कि हम आपको तुरंत इसे देंगे। और इस वीडियो में अब मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा ये हथियार है, ये क्या-क्या कारनामे कर सकता है और कैसे ये भारत को बहुत ही ज़्यादा मजबूत बना देगा। लेकिन उससे पहले वीडियो शुरू करूं मैं, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आज मैं लगातार दूसरे दिन चौथी वीडियो डाल रहा हूं, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मुझे भी लगे कि मेरी मेहनत कुछ सफल हो रही है। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, जिस हथियार की अमेरिका ने भारत को अप्रूवल दी है, सबसे पहले तो बता दूं कि ये भारत के लिए हद से ज़्यादा ज़रूरी था। क्यों? क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि चीन की जो घुसपैठ है हिंद महासागर में लगातार बढ़ रही है और चीन का जो सबमरीन बेड़ा है वो अब लगभग अनकंट्रोलेबल हो चुका है, क्योंकि उनके पास सत्तर सबमरीन है, कंपेयर टू इंडिया हमारे पास अट्ठारह है। ऐसे में चीन की इन सबमरीन को काउंटर करने के लिए भारत को कुछ खास करना था। ऐसे में भारत ने अब से कुछ साल पहले अमेरिका से उसके सबसे advance P eight I aircraft खरीदे थे, आपको पता है उसके बारे में। और ये कितने ज़्यादा एडवांस थे आपको बता दूं कि भारत ने खरीदे थे तो ये नौसेना के लिए, लेकिन जब हमने बालाकोट की एयर स्ट्राइक की थी उस दौरान हमने इसका इस्तेमाल किया था। तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा एडवांस और लीथल वेपन है। और आपको बता दूं कि दुनिया में इसकी टक्कर का कोई भी एंटी सबमरीन एयरक्राफ्ट है ही नहीं। जी हाँ, ये ना सिर्फ ट्रैक कर सकता है दुश्मन के एयरक्राफ्ट को, दुश्मन की शिप्स को, बल्कि इसमें लगी होती हैं टॉर्पीडो जिनकी मदद से ये उन्हें ध्वस्त भी कर सकता है। और आपको बता दूं कि भारतीय नौसेना को ये बेहद ही ज़्यादा पसंद आया है। इसके लेकर बहुत ही आर्टिकल लिखे गए हैं, बहुत ही सारे जो नेवल अफसर हैं उन्होंने इंटरव्यू दिए हैं और कहा है कि ये बहुत ही कमाल का और गजब का हथियार है। लेकिन दिक्कत यह है कि भारत के पास ये बेहद ही सीमित संख्या में है। ऐसे में पूरे हिंद महासागर में नजर रखने के लिए हमें कुछ और चाहिए, कम से कम छः और एयरक्राफ्ट।
तो भारत ने नौसेना की बात मानी और अमेरिका के सामने रखा प्रस्ताव कि जी हमें छः और खरीदने हैं। लेकिन अमेरिका ने, क्योंकि वहाँ पर इलेक्शन थे, फिर वहाँ पर जो सत्ता हस्तांतरण हुआ तो उसमें समय लग गया और पिछले तीन महीनों से भी ये लटका पड़ा था। हालांकि अब आखिरकार जो बाइडन प्रशासन ने इस डील को क्लियर कर दिया है कि जी आप हमसे खरीद सकते हैं और हम जल्द ही आपको ये प्रोवाइड करा देंगे। और आप यकीन मानिए, इन छह के भारत आते ही भारत पूरे के पूरे हिंद महासागर को बड़ी आसानी से सीज कर देगा। सीज मतलब कि हर चप्पे चप्पे पर हमारी नज़र रहेगी, बल्कि इनका इस्तेमाल हम कर सकेंगे दक्षिण चीन सागर में भी, ताकि चीन पर हैवी प्रेशर बनाया जा सके। इसके अलावा इनका इस्तेमाल हम चीन की सीमा पर भी कर सकते हैं, ताकि वहां पर भी मॉनिटरिंग की जा सके क्या चीन कोई हरकत कर रहा है या नहीं। तो इस डील की कीमत है करीबन 2.3 बिलियन डॉलर। हालांकि आपका क्या मानना है इस हथियार पर और अमेरिका की इस अप्रोच पर, कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलेगा। Thanks for watching video.